नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं पाइलेक्स टैबलेट के बारे में, जो कि बवासीर के लिए बहुत बढ़िया टैबलेट है। बवासीर एक ऐसी समस्या है जिसके बारे में लोगों को बात करने में भी काफ़ी शर्मिंदगी महसूस होती है, क्योंकि यह मरीज के गुदा व बवासीर मलाशय में मौजूद नसों में सूजन और तनाव आने के कारण होता है। यह मरीज के गुदा के अंदर या बाहर किसी भी जगह पर हो सकता है। किसी भी मरीज को बवासीर होने के कई तरह के कारण हो सकते हैं। यह उन मरीजों को सबसे अधिक होने की संभावना होती है जिन मरीजों को कब्ज की समस्या अधिक होती है, क्योंकि कहा जाता है कि जो लोग मल त्याग के दौरान अधिक जोर लगाते हैं उनको बवासीर होने की संभावना काफ़ी अधिक होती है। गर्भवती महिलाओं को भी यह होने की संभावना बनी रहती है। हिमालया पाइलेक्स टैबलेट बवासीर के इलाज के लिए काफ़ी बेहतरीन औषधि है। दोस्तों, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि पाइल्स का medicine है, जिसको हिंदी में बवासीर कहा जाता है। अतः हिमालय पाइलेक्स टैबलेट द्वारा बनाई गई एक आयुर्वेदिक बवासीर की दवा है। हिमालया पाइलेक्स टैबलेट बवासीर और फिस्टुला के लिए एक प्रचलित दवाई है। पाइलेक्स टैबलेट का रेचक गुण जो होता है वो बवासीर से जुड़ी पुरानी कब्ज को ठीक करने में काम करता है। साथ ही साथ यह काफ़ी बेहतरीन दवाई मानी जाती है। हिमालया पाइलेक्स टैबलेट में रेचक गुण आंतों को दर्द से छुटकारा दिलाने का भी काम करता है। यह पाचन में सुधार करता है, गैस बनने और बेचैनी जैसी समस्याओं को भी कम करता है। बवासीर और इन सभी के अतिरिक्त अन्य रोग में भी आप इस औषधि यानी दवाई का उपयोग कर सकते हैं। जिन लोगों को बवासीर की समस्या हो जाती है उन्हें काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। बहुत से लोगों को इससे रिलेटेड बताने में भी लोड लगता रहता है, लेकिन इसका सबसे अहम कारण इसके होने का स्थान होता है। बाजार में इसके इलाज के लिए अनेक दवाइयाँ मौजूद हैं जो इस दवा का उपयोग करती हैं, इसके लेने की उसकी बवासीर की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन मरीज को इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि डॉक्टर आपको जो दवाई लेने की सलाह दें उसी दवाई का सेवन करें। आप अपने मन से किसी भी दवाई का सेवन ना करें। आपको इस हिमालया पाइलेक्स टैबलेट का उपयोग करने से पूर्व भी डॉक्टर से अवश्य सलाह लें। हिमालय कंपनी द्वारा ही इस दवाई को बनाया जाता है। Himalaya Pilex tablet ke fayde. Himalaya Pilex tablet के फायदे और उपयोग बवासीर और पाचन तंत्र से संबंधित रोगों के इलाज के लिए किया जाता है। बवासीर के मरीज को इसके इस्तेमाल से बहुत फायदा मिलता है। पाइलेक्स टैबलेट का उपयोग बवासीर या पाइल्स, जिसको अंग्रेजी में हेमरोडाइन कहा जाता है, ऐसी कंडीशन को ट्रीट करने के लिए इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। भगंदर की एरिया में भी इस तरह की समस्या को ठीक करने के लिए पाइलेक्स टैबलेट को ले सकते हैं। कुछ बादी वाली चीज़ें खा लेने के बाद गैस की थोड़ी बहुत स्थिति में पाइलेक्स टैबलेट को ले सकते हैं। पाचन तंत्र के विकार में भी इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन में लाभकारी होता है। जलन में राहत दिलाने में भी मदद करते हैं ये टैबलेट। पेट दर्द में भी ये टैबलेट हेल्पफुल होती है। सूजन और ऐंठन जैसी कंडीशन में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। बवासीर की कंडीशन में ब्लीडिंग भी होता है, जिसको ट्रीट करने के लिए ये medicine बहुत फ़ायदेमंद है। गुदा में परेशान या दर्द होता है तो ये medicine हेल्पफुल होती है। पाइलेक्स टैबलेट के नुकसान, पाइलेक्स टैबलेट के साइड इफेक्ट। जब आप इस टैबलेट को नियमित रूप से लेने लगते हैं तो आपको इस कुछ समय बाद पेशाब करते समय दर्द होने लगता है। अगर इस दवाई को ज़्यादा समय तक नियमित रूप से लेते हैं तो आपको गंभीर अल्सर की शिकायत हो सकती है। इस टैबलेट को ज़्यादा समय लेने से कब्ज और नियमित रूप से दस्त की शिकायत हो सकती है। इस दवाई को नियमित रूप से लेने के बाद आपको कभी-कभी धुंधली दृष्टि में परिवर्तन भी हो सकता है। हिमालया पाइलेक्स टैबलेट की सावधानियाँ। स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए इस medicine को नहीं लेना चाहिए। जो व्यक्ति शारीरिक बीमारियों के मामले में सतर्क महत्वपूर्ण है। बच्चों को इसकी थोड़ी मात्रा में ही देना चाहिए। एक कैप्सूल दिन में, एक गोली दिन में ले सकते हैं। गर्भवती महिलाओं को इसके सेवन से बचना चाहिए। ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टर से सलाह लें। अगर आपको इसके किसी भी अवसर से एलर्जी है तो आपका इस इस्तेमाल करना बिल्कुल भी उचित नहीं है। हिमालया पाइलेक्स टैबलेट की कीमत, Himalaya Pilex tablet साठ टैबलेट में एक पैक की कीमत एक सौ पैंसठ रुपये होती है।